हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? Welcome back to my channel. और ये जो आप देख रहे हैं, आज हम लोग office गए थे। अ, फिर हस्बैंड मुझे लेने आते हैं और ये जो देख रहे हैं ना हम लोग खा रहे हैं, ये भेलपूरी है, बहुत टेस्टी था। ये हस्बैंड के office में एज अ इवनिंग स्नैक्स दिया गया था, तो वो डायरेक्ट उनके office से मेरे office में लेने आए। साथ में हम लोग बैठ के अभी यहाँ पे खा रहे हैं। और उसके बाद हम लोग घर के लिए निकले, रास्ते में एक साइकिल आके टक्कर दे दिया, सोचो। लेकिन वो साइकिल को कुछ नहीं हुआ, अ, वो आराम से निकल गया, मतलब हल्का सा ही, मतलब स्पीड भी बहुत कम था। और हमारे गाड़ी में उतना कुछ स्क्रैच नहीं लगा, लेकिन अ, ये बहुत टेंशन में आ गए थे कि लड़के लोगों के साथ गाड़ी का रिश्ता कुछ और ही है, है ना। और अभी हम लोग घर पहुंच गए और मैं आप लोगों को ये दिखा रही हूँ, ये मेरा नया बैग है और मैं मिंत्रा के जो सेल चल रहा है ना उससे मैं ख़रीदी हूँ। इतना प्यारा, इतना सुंदर बैग। मैं बहुत दिन से एक ब्लैक कलर का स्लिंग बैग ढूंढ रही थी जो थोड़ा बड़ा हो, मेरी बेटी का कुछ कुछ सामान आ जाए, जैसे कि वाइप्स हो गया और एक बॉटल हो गया, तो ये सब तो आराम से इसमें आ जाएगा। बहुत मैं खुश हूँ बैग को लेके। और यहाँ पे मैं office से आने के बाद ड्रेस चेंज कर ली, फ्रेश हो ली और मैं ध्यान से देख रही हूँ स्किन केयर के पहले मैं क्या लगा रही हूँ, क्योंकि लास्ट डे याद है ना आप लोगों को कि मैं कुछ और लगा लिया था और उसके कारण ना थोड़ा थोड़ा दाना भी निकला है। I will show you just right after this. और ये मैं ध्यान से लगा रही हूँ विटामिन सी सीरम। ये देखो, ये वाला दाना हुआ है मेरा नियासिनामाइड के कारण। और विटामिन सी सीरम का कुछ असर पड़ रहा या नहीं वो तो मुझे समझ में नहीं आ रहा है, क्योंकि बस दो दिन हुआ है। अ, अगर कुछ फ़र्क पड़ा तो I will sure share the information with you all. और उसके बाद मैं सिंपल का मॉइस्चराइज़र लगा रही हूँ, बहुत ही लाइट वेट मॉइस्चराइज़र है ये। और अभी हमारा कडल टाइम है office से आने के बाद। ये टाइम इतना अच्छा लगता है अ, कि क्या बताऊँ मैं, लेकिन मेरी बेटी को ना उतना कडल वडल पसंद नहीं है, तो वो भाग रही थी मेरे से, मैं उसको ज़बरदस्ती पकड़ के रखी थी। और अम, अचानक मेरे हस्बैंड को इवनिंग स्नैक्स खाने का मन किया। वैसे तो हम लोग डायरेक्ट डिनर ही करते हैं, अचानक उनको मन किया। एक कारण है, हम लोग जो चीज़ खरीदे थे ना, वो वाला चीज़ बहुत दिन से पड़ा हुआ था, वो एक्सपायर होने वाला था, तो सोचे कि ठीक है पिज़्ज़ा बना के उसको यूज़ कर लेते हैं। तो बहुत ही सिंपल सा रेसिपी है। पिज़्ज़ा बेस हम लोग बाहर से ख़रीद के लाए थे और वो जो वीबा का पाज़ा, पाज़ा नहीं, पिज़्ज़ा पास्ता सॉस दिखा, वो पहले अप्लाई कर लिए। फिर प्याज, कैप्सिकम और जो भी आपको सब्ज़ी मन लगे, कॉर्न हो, वो सब आप उसके ऊपर डाल दो और भर के चीज़ डाल दो, ठीक है। और यहाँ पे मेरी चाय बन रही है। और हाँ, एक बात है कि पिज़्ज़ा बनाने के पहले ना आप माइक्रोवेव को प्री हीट कर लेना। प्री हीट में करके फिर आप पिज़्ज़ा को सजाओ, जो भी मन है आपको सब्ज़ी दो, कॉर्न दो और उसके ऊपर ना आप भर के चीज़ देना। ये मोज़रेला चीज़ हम लोग यूज़ किए हैं यहाँ पे, वही पिज़्ज़ा के लिए बेटर होता है।
लेकिन मैं ना यहाँ पे आप, आप लोगों को और एक चीज़ दिखा रही हूँ। मेरा माइक्रोवेव गंदा होके पड़ा था, ठीक है, तो मैं उसको कैसे साफ़ की हूँ। थोड़ा सा पानी में मैं एप्पल साइडर विनेगर ली, ठीक है। अब उसको मैं माइक्रोवेव में ना तीन या चार मिनट तक रखूँगी ताकि पूरा जो माइक्रोवेव का अंदर है वो थोड़ा सा क्लीन हो जाए। उसके बाद एक ऐसे ही कपड़ा लेके वाइप कर दूँगी। और यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट काम हो रहा है दिन का, ये आ, कल क्या खाना बनेगा वो हम लोग अभी डिसाइड कर रहे हैं, क्या-क्या सब्ज़ी है। मतलब इतना टफ काम है ये भाई, मेरे से और कोई भी काम करवा लो, क्या खाना बनेगा इसके लिए कोई और रख लूँ मैं, यही मैं सोच रही हूँ। वैसे तो मैं जो हेल्प है मेरी उसको मैं उसके साथ ही मैं कंसल्ट कर लेती हूँ कि बताओ सब्ज़ी है, क्या-क्या खाना बन सकता है, क्योंकि मेरे दिमाग में ना नहीं आता है ये। चलो छोड़ो, कोई बात नहीं, रोज़ का काम है ये, करना तो पड़ेगा ही, चाहे मैं जितना भी रो लूँ। अभी मैं आराम से बैठ के चाय बन चाय पी रही हूँ और इसके साथ तो चाय पीना बहुत मुश्किल वाला काम है, मतलब आप शांति से बैठ के चाय पी नहीं सकते हो, इसे भी चाय चाहिए। और बच्चे लोगों को तो चाय वैसे देना भी नहीं चाहिए, लेकिन अगर मैं मना की तो एग्जैक्टली इसी तरह वो रोना स्टार्ट करती है। और पता है वो रोते रोते ना पोएम्स बोलती है, जब भी रोती है तभी उसके साथ साथ पोएम बोलती है, चाहे वो दिन में हो रात में हो। ये एक अजीब कैरेक्टरिस्टिक्स है जो मेरी बेटी का, जो मैंने किसी के, किसी को नहीं देखा। और जो भी सुनते भी हैं ना इसका पोएम, वो लोग भी बोलते हैं कि अरे रो रही है तो रो रही है, ठीक है, उसके साथ पोएम बोलने की क्या ज़रूरत है, पता नहीं, अजीब है। और यहाँ पे हमारा पिज़्ज़ा बन रहा है, गोल गोल घूम रहा है, लेकिन पता है हम लोग बहुत दिन बाद बना रहे हैं ना, तो हम लोग भूल गए थे। वैसे ना आप जब पिज़्ज़ा को अंदर में रखोगे तो आपको कन्वेक्शन मोड में टेन मिनट्स के लिए देना है आफ्टर प्री हीट, ठीक है। प्री हीट करने के बाद ही आप पिज़्ज़ा को अंदर रखोगे, उसके बाद कन्वेक्शन में ten minutes, then your pizza will be ready. मैं फाइनल लुक आपको दिखाऊंगी पिज़्ज़ा का, लेकिन तब तक मुझे थोड़ा सा office का काम था बाकी, तो मैं वो कंप्लीट कर रही हूँ। और टडा, ये है पिज़्ज़ा का फाइनल लुक। इसमें आप ऑरिगेनो दे दो, चिली फ्लेक्स दे दो, and it's ready to have it and ready to enjoy. आप बैठ के एंजॉय करो। हमारे पास पिज़्ज़ा कटर नहीं है, will buy that next. मेरे हस्बैंड वही कंप्लेन कर रहे थे कि कितने दिन से बोले एक पिज़्ज़ा कटर खरीदो। अरे पिज़्ज़ा ही तो घर पे बहुत बनाते ही नहीं, और वैसे हम लोगों को ना बाहर का पिज़्ज़ा भी मतलब ऊब गया है मन, इतना खाए हैं कि अभी पिज़्ज़ा में उतना इंटरेस्ट है नहीं। मेरी बेटी को भी उतना नहीं है, पता नहीं जब बड़ी होगी तो शायद उसको भी पिज़्ज़ा का इंटरेस्ट हो, फिर हम लोग खाना स्टार्ट करें। डोमिनोज़, पिज़्ज़ा हट, हम लोग ये सबसे पिज़्ज़ा खाते ही नहीं हैं आजकल। और office से क्या आने के बाद तो और कोई काम रहता नहीं है, बस डिनर करो तो बोरिंग सा हो जाता है। आइदर हम लोग सब लोग तीन लोग मिलके गाड़ी लेके बाहर कहीं घूमने निकलते हैं, या फिर घर पे ऐसा ही कुछ बना के हम लोग टाइम पास करते हैं।
और सच बोलूँ तो मुझे तो किचन का काम पसंद नहीं है, लेकिन मेरे हस्बैंड को खाना बनाना इतना क्यों पसंद है, मतलब ऑब्वियसली वो मेरे लिए एक पॉजिटिव पॉइंट ही हुआ, लेकिन सच में उसको बहुत पसंद है। और मुझे तो डर है कि मेरी बेटी बोल, जो सब सब बच्चे बोलते हैं ना कि माँ का हाथ का खाना बहुत स्पेशल होता है, लेकिन मेरी बेटी बोलेगी पापा का हाथ का खाना बहुत स्पेशल होता है। कोई बात नहीं, मैं भी बोलूँ, मैं भी बोलती हूँ सबको कि मेरे हस्बैंड का हाथ का खाना बहुत ही स्पेशल होता है। गर्व से बोलती हूँ, मुझे कोई शर्म नहीं है। और यहाँ पे ना बेटी का डिनर हो गया है और वो ऐसे दूध के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होती है। दूध को जब माइक्रोवेव में हम लोग रखते हैं तो तभी से वहाँ पे आके वेट करती है और फिर हम लोग यहाँ पे उसको, उसका पिलो को सेट करके बस वो सो जाती है। ये ये सेटिंग उसका परमानेंट सेटिंग है और हम लोग तब तक बैठ के यहाँ पे डिनर कर रहे हैं। और उसके साथ एक नया सीरीज़ स्टार्ट किए हैं the office. इसका तो हम लोग बहुत ज़्यादा मतलब बहुत पॉपुलर सीरीज़ है, इसलिए हम लोग देखते हैं क्या है। बस चलो वीडियो को यहाँ पे एंड करते हैं, मिलते हैं आप लोग के साथ नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।